हमारे Supreme Court और देश के बाकी सारे कोर्ट्स के बीच में एक कॉमन मूवमेंट चल रहा है, पर ये क्या है इसे समझने से पहले हम सैल्यूटेशन समझ लेते हैं। तो सैल्यूटेशंस क्या होते हैं? जब भी आप किसी से मिलते हैं तो उन्हें कैसे एड्रेस करते हैं, जैसे sir, ma'am, madam, mister, miss, Mrs, तो ये होते हैं सैल्यूटेशंस। अब बताइए कि कोर्ट्स में जजेस को कैसे एड्रेस करते होंगे, क्या बोलकर पुकारते होंगे? जितनी भी हमने फिल्म्स और मूवीज देखी हैं उसके हिसाब से इसका आंसर होना चाहिए माय लॉर्ड, मिलॉर्ड या your honour. पर इसका सही जवाब कहाँ मिलेगा? देखिए, Advocates एक्ट का section 49 Bar Council of India को रूल्स बनाने की पावर देता है। जैसे बार काउंसिल के मेंबर्स कब बन सकते हैं, कब डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं, एजुकेशन क्या रिक्वायर्ड रहेगी और एक एडवोकेट को क्या प्रोफेशनल कंडक्ट और एटिकेट का पालन करना होगा। अब समझते हैं कि कोर्ट्स में क्या चल रहा है। तो अभी कुछ दिन पहले ही कर्नाटका high court के जज ने एडवोकेट से ये रिक्वेस्ट किया कि वो उन्हें ऑनर करने के लिए, कोर्ट्स में एड्रेस करने के लिए माय लॉर्ड या your lordship जैसे टर्म्स का इस्तेमाल ना करे और इसकी जगह ऐसे टर्म्स यूज करे जो इंडियन कंडीशंस के हिसाब से सही है, जैसे सिर्फ सर कहना काफी होगा। इससे कुछ दिन पहले Punjab and Haryana high court के जस्टिस ने बार काउंसिल के मेंबर्स के सामने एक सिमिलर रिक्वेस्ट रखी कि उन्हें your lordship या my Lord बोलकर एड्रेस नहीं किया जाए और ना ही ऑब्लाइज्ड या ग्रेटफुल जैसे वर्ड्स यूज किए जाए। इनफैक्ट कुछ दिन पहले की ही बात है कि Supreme Court में एक केस की सुनवाई के दौरान एक लॉ स्टूडेंट ने जजेस को your honour कहकर एड्रेस किया। इस पर आपत्ति जताई ex chief justice of India S A Bobde ने। उन्होंने कहा कि your honour कहना यूनाइटेड स्टेट्स की Supreme Court की प्रैक्टिस है, इंडिया की नहीं। ये सुनकर लॉ स्टूडेंट ने माफी मांगी और your honour की जगह your Lord's कहकर जजेस को एड्रेस किया। पर इस टर्म के यूज से भी जजेस ज्यादा सेटिस्फाइड नहीं थे। आपको पता है, इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए 2014 में एडवोकेट शिव सागर तिवारी ने Supreme Court में एक पीआईएल फाइल की थी, ये कहते हुए कि हमें माय लॉर्ड, your Lord, ये जो टर्म्स है इन पर बैन लगा देना चाहिए, इन्हें यूज नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो टर्म्स है ये हम स्लेवरी के टाइम पर यूज करते थे और आज के टाइम पर इंडिपेंडेंट इंडिया में इन टर्म्स को यूज करना सही नहीं होगा। इस केस की सुनवाई कर रहे थे then chief justice of India H L Dattu और उनके साथ थे जस्टिस एस ए बोबडे। उन्होंने इस पीआईएल को डिसमिस करते हुए, खारिज करते हुए ये कहा कि हमने कब कहा कि ये जो टर्म्स है इन्हें यूज करना कंपलसरी है? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप कोर्ट में जजेस को किसी भी रिस्पेक्टेबल टर्म से एड्रेस कर सकते हैं, जैसे आप हमें your honour कह सकते हैं, सर कह सकते हैं। इन टर्म्स को यूज करना कंपलसरी नहीं है। और ये कहते हुए उन्होंने इस पीआईएल को खारिज कर दिया और ये कहा कि आप जजेस को किसी भी रिस्पेक्टेबल टर्म से एड्रेस कर सकते हैं। इससे पहले भी डिफरेंट स्टेट हाई कोर्ट्स ने लॉयर्स को डायरेक्टली या बार काउंसिल से रिक्वेस्ट किया है कि उन्हें माय लॉर्ड या your lordship बोलकर एड्रेस नहीं किया जाए।
इनफैक्ट 2006 में Bar Council of India ने अपने गैजेट में एक रिजोल्यूशन पास किया जो ये कहता था कि कोर्ट्स के प्रति रिस्पेक्टफुल और डिग्निटी बरकरार रखने के लिए Supreme Court और हाई कोर्ट्स को योर ऑनर या ऑनरेबल कोर्ट कहकर एड्रेस करेंगे। वहीं सबॉर्डिनेट कोर्ट्स और ट्रिब्यूनल्स में सर या वहीं की रीजनल लैंग्वेज में जो भी रिस्पेक्टफुल शब्द है वो कहकर एड्रेस कर सकते हैं। और इसके लिए बीसीआई ने रीजन ये दिया कि My Lord या योर लॉर्डशिप जैसे टर्म्स इंडिया के ब्रिटिश रूल, कॉलोनियल रूल में यूज किए जाने वाले टर्म्स है और इनकी जगह और रिस्पेक्टफुल टर्म्स यूज होने चाहिए। तो कहाँ क्या बोलना है ये आपको बीसीआई रूल्स के पार्ट 6 चैप्टर 3A में मिल जाएगा। तो देश भर के कोर्ट्स और Bar Council of India Indian legal system से your lord, my lord, your lordship in terms को इरेडिकेट करना चाहते हैं और इनकी जगह इंडियन कंडीशंस के हिसाब से कौन से टर्म्स बेटर सूटेड है इन्हें लाना चाहते हैं। तो अगर आप एक लॉ स्टूडेंट है और किसी मूट कोर्ट कंपटीशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या नए नए कोर्ट से प्रैक्टिस करना शुरू किए हैं तो आप भी इन टर्म्स को यूज करना अवॉइड करना स्टार्ट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला हो। अगर हाँ तो इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिएगा और ऐसे और इंटरैक्टिव कंटेंट के लिए आप मुझे मेरे Instagram पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं at the rate Finology legal पर। That's it for now. See you in the next class. Bye bye.